Hey guys welcome to ideal study point. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों टेंथ का जो हम केमिस्ट्री शुरू किया है रसायन शास्त्र, इसमें हमारा ये वीडियो नंबर दूसरा होने वाला है। और आज की इस वीडियो में हम पहला जो चैप्टर है हमारा रासायनिक अभिक्रिया एंड समीकरण, तो इसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हमारा सबसे पहला टॉपिक क्या पढ़ना है और हम उनके बारे में जो भी चीज़ है वो सारा डिस्कस करने वाले। प्रीवियस वीडियो में मतलब हमने इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था इनका जो सिलेबस था कि हमको कैसे आगे स्टडी करना है, कैसे हमको क्वेश्चन आएगा एग्जाम में और कितने मार्क्स का आएगा और कौन-कौन से हमको टॉपिक पढ़ना है, हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था। उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही हम जो ये नोट्स आपको दे रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, अगर वो नोट्स आपको चाहिए तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज आप जो है अपने फ़ोन में टेलीग्राम को ऑन कीजिए, वहां पे सर्च कीजिए ideal study point seven two, जो पहला नंबर का हमारा चैनल आएगा, उस चैनल को आप ज्वाइन करके आप वहां से जो है ये नोट प्राप्त कर सकते हैं, ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इस पीडीएफ का आपको बहुत फ़ायदा होता है एग्जाम टाइम में। आप अगर आप नोट्स नहीं बनाए हैं तो आप डायरेक्ट यहाँ से जो है इस पीडीएफ को प्रिंट आउट करके पढ़ सकते हैं। इसमें मैं हर चीज़ एक्सप्लेनेशन अच्छा से करने वाला हूं और साथ ही अगर आप इस प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे तो आपको कहीं भी किसी तरह का दिक्कत नहीं आएगा। तो चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो हमारा जो चैप्टर है, पहला चैप्टर वो है हमारा रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण। तो दो चीज़ है इसमें, रासायनिक एक अभिक्रिया और एक हमारा होता है रासायनिक समीकरण। तो हम दोनों चीज़ को समझेंगे। पहले समझ लेते हैं रासायनिक अभिक्रिया क्या है, उसके बाद हम समझेंगे रासायनिक समीकरण क्या है। क्योंकि हम जब चैप्टर ही शुरू कर रहे हैं तो हमको यही नहीं पता है कि चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं उसका मीनिंग क्या होता है, इसलिए हमको सबसे पहले रासायनिक अभिक्रिया समझने हैं, उसके बाद हम समझेंगे रासायनिक समीकरण। रासायनिक अभिक्रिया में भी और चीज़ टर्म आते हैं, जो टर्मोलॉजी होगा हम आगे डिस्कस करेंगे, और समीकरण में भी हमको टर्मोलॉजी आते हैं। दोनों से क्वेश्चन आएंगे आपके बोर्ड में। रासायनिक अभिक्रिया से हो सकता है कम क्वेश्चन आए, लेकिन रासायनिक समीकरण से आपको क्वेश्चन आते ही आते हैं, जिसमें आपको जो कहेगा जो हम रासायनिक समीकरण लिखते हैं उसको बैलेंस करने के लिए बोलेगा। तो हम आगे वो चीज़ हम बात करेंगे, लेकिन हमारा पहला जो है अभी रासायनिक अभिक्रिया है। देखिए हम जो यहाँ पे पीडीएफ बना रहे हैं, हम जो पढ़ा रहे हैं, जो चीज़ का इंग्लिश मीनिंग है वो भी हम साथ में आपको लिखते चलेंगे, क्योंकि इंग्लिश आपके लिए बहुत ज़रूरी एक सब्जेक्ट हो जाता है। और साथ ही कई ऐसा टॉपिक है जहाँ पे आपको हिंदी समझ में नहीं आएगा, लेकिन इंग्लिश आसानी से आपको समझ में आ सकता है। जैसे हम यहीं पे बात कर ले, आप रिएक्शन जितना अच्छे से समझ सकते हो उतना अच्छे से I think कि आप अभिक्रिया नहीं समझ सकते हैं, लेकिन अभिक्रिया और रिएक्शन दोनों एक ही चीज़ होता है, इसलिए हम थोड़ा सा यहाँ पे इंग्लिश भी आपको साथ लेते चलेंगे। तो हमारा सबसे पहला टॉपिक है यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया। रासायनिक अभिक्रिया को हम एक सिंपल सा एग्जाम्पल से समझते हैं, क्योंकि हम आपको एग्जाम्पल बताएंगे तो वो याद रहेगा, लेकिन अगर आप इसे याद कर लेंगे इसका डेफिनेशन या परिभाषा तो वो आपको याद नहीं रहेगा। इसलिए आप जो है हम जो बता रहे एग्जाम्पल उसे ध्यान से पढ़िए और उसे ध्यान से समझिए। अगर हमको सपोज डेट हमारे पास जो है दूध है और इससे हमें पनीर बनाना है, तो हमारे पास पनीर बनाने के लिए क्या है, सबसे पहले दूध होना चाहिए और साथ ही दूध को फाड़ने के लिए हमें एक कोई मटेरियल होना चाहिए। आमतौर पे नींबू या कोई हम कोई भी चीज़ से हम जो है दूध को फाड़ के उसका पनीर बनाते हैं। तो यहाँ पे दो टर्म है, तीन टर्म है, एक चीज़ समझिएगा कि नींबू और दूध दोनों आपस में मिला तो हमको एक नया प्रोडक्ट मिला। क्या मिला? वो पनीर मिला। तो वही चीज़ है हमारा रासायनिक अभिक्रिया में कि जब दो प्रोडक्ट, जब दो सामान आपस में मिल जाते हैं और उससे कोई एक नया गुण वाले प्रोडक्ट मतलब पदार्थ निकलता है, तो वही हमारा रासायनिक परिक्रिया कहलाता है, अभिक्रिया कहलाता है। ये सिंपल से आप जब एग्जाम्पल समझेंगे तो आपको यहाँ पे परिभाषा में कोई दिक्कत नहीं होगा। समझ गए? दो कोई प्रोडक्ट आपस में मिल जाए, चाहे वो प्रोडक्ट सेम भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि प्रोडक्ट हम अलग-अलग ही लेंगे, दो प्रोडक्ट हम सेम भी ले सकते हैं। जस्ट हम आपको एक एग्जांपल दिए, या तो दो सेम प्रोडक्ट या दो अलग-अलग प्रोडक्ट को मिलाने से कोई एक नया गुण वाले प्रोडक्ट का निर्माण होता है, उसे हम रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। अब अगर हम पनीर बना रहे हैं तो कुछ और भी उससे निकल सकता है, जैसे कि उसका पानी निकला, दूध जो हम फाड़े तो उसका पानी जो निकला, तो ये एक बाय प्रोडक्ट है। तो इसमें हम ये भी कह सकते हैं एक या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण होता है। तो यहाँ पे चलिए एक बार हम परिभाषा को पढ़ते हैं। यहाँ पे परिभाषा है, जब कोई पदार्थ अकेले ही अकेले ही या किसी अन्य पदार्थ से क्रिया करके भिन्न गुण वाले एक या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है। मतलब जब कभी भी कोई पदार्थ अकेले हो या तो अकेले मतलब अपने अपने में आपस में, या तो किसी अन्य पदार्थ से या किसी दूसरे पदार्थ से जो है अभिक्रिया प्रतिक्रिया करके डिफरेंट विभिन्न गुण वाले एक या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है, तब हम वह प्रक्रिया को, ये सारे प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। तब वह प्रक्रिया रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। समझ गए? एग्जाम्पल आप याद रखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जैसे हम एक एग्जाम्पल केमिस्ट्री की भाषा में हम बात करें तो हमारे पास जो है हाइड्रोजन है और क्लोरीन है। इस दोनों को अगर हम आपस में मिलाते हैं तो हमको हाइड्रोक्लोराइड जो है वो मिलता है, अम्ल मिलता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो प्रोडक्ट था, दो अलग-अलग प्रोडक्ट है, एक हाइड्रोजन है, एक क्लोरीन है। इस दोनों को हमने मिला दिया तो हमको एक नया प्रोडक्ट मिला जो हमारा two H C L hydrochloride है। यहाँ पे ये भी हो सकता है कि हम दो हाइड्रोजन को ही आपस में मिला दे तो हमको यहाँ पे एच टू गैस मिल जाएगा, और दो ऑक्सीजन को मिला दे ओ टू मिल जाएगा। तो यहाँ पे यही चीज़ है कि या तो सेम या तो दो अलग-अलग पदार्थ आपस में मिलके एक या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है। ऐसे अभिक्रिया, ऐसे हम प्रतिक्रिया को क्या कहेंगे, रासायनिक अभिक्रिया।
अब रासायनिक अभिक्रिया में कुछ टर्म आते हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहला टर्म है हमारा अभिकारक, या इसी को हम अभिक्रिया कहते हैं। इंग्लिश में हम इसे रिएक्टेंट कहते हैं। तो समझिएगा ये अभिकारक या अभिक्रिया क्या है। इस एग्जाम्पल से जो मैंने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया था पनीर वाला, उसी एग्जाम्पल से समझिएगा। पनीर बनाने में हमने जो जो चीज़ का यूज किया वो हमारा जो है अभिकारक या अभिक्रिया कहला जाएगा। जैसे हमने पनीर बनाने में क्या-क्या इस्तेमाल किया, तो दूध का इस्तेमाल किया और साथ ही हमने दूध को फाड़ने के लिए नींबू का इस्तेमाल किया। तो दूध और यहाँ पे हमारा जो नींबू है वो अभिकारक या इसी को अभिक्रिया हम कहते हैं, अभिकारक का काम करेगा। मतलब समझ गए, जो भाग लेगा प्रतिक्रिया में उसे हम जो है अभिकारक कहेंगे। यही है, यही चीज़ हमने केमिस्ट्री के भाषा में लिख दिया। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं। आप इस परिभाषा को कभी मत याद रखिए, आप एग्जाम्पल को याद रखिए जो हमने आपको एग्जाम्पल बताया, क्योंकि एग्जाम्पल आप कभी भूल नहीं सकते हैं। जैसे हमने ऊपर जो एग्जाम्पल लिया था हाइड्रोक्लोराइड बनाने का, जिसमें हम H two plus C L two हमने यहाँ पे दोनों को अगर रिएक्शन करवाते हो तो हमको टू एच सी एल मिलता है। तो इसमें हमारा अभिकारक कौन हो जाएगा, हाइड्रोजन एच टू और क्लोरीन एच सी एल, क्योंकि ये दोनों ही आपस में मिला है तब हमको नया प्रोडक्ट जो है बना है। आप यहाँ पे हाइड्रोजन को मान सकते हैं कि ये चलिए हमारा जो है दूध है, और क्लोरीन को आप मान सकते हैं नींबू का रस है, तभी तो ये दोनों मिला तो हमको यहाँ पे हाइड्रोक्लोराइड को आप यहाँ पे मान के चलिए पनीर है। तो यहाँ पे यही चीज़ है, यहाँ पे दूध और पनीर, सॉरी दूध और हमारा नींबू का रस अभिकारक का काम करेगा। देखिए नीचे हमने एक और एग्जाम्पल लिखा है जहाँ पे आप जो है थोड़ा सा ये सोच सकते हैं कि अभिकारक हम यहाँ पे कैसे लिख दें। आप सोचेंगे कि ये जो प्लस वाला आइकन है ये हम दे रहे हैं तो ये अभिकारक होना चाहिए। यहाँ पे देखिए राइट साइड में प्लस वाला आइकन है तो आप कहेंगे कि यहाँ पे अभिकारक होना चाहिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि देखिए हम इसका डेफिनेशन आपको बताएं, जो पदार्थ अभिक्रिया में भाग लेता है, जो चीज़ बनने में पनीर को बनाने में मदद करता है, वही हमारा अभिकारक होता है। हमको यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री को हमने यहाँ पे तोड़ा तो हमको C A O plus C O two, मतलब ये जो प्रोडक्ट है ये टूटा, ये भाग लिया अब क्या चीज़ में, रिएक्शन में। ये प्रोडक्ट हमारा जो राइट हैंड का प्रोडक्ट है वो नहीं भाग लिया, ये तो टूट के बना हम। तो ये चीज़ आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, जो भाग लेता है वो हमारा जो है अभिकारक होता है। तो आप कभी कंफ्यूज मत होइएगा, ये प्लस और ये आप दोनों चीज़ यहाँ पे चेक करके चलेंगे। कभी भी आप ये नहीं सोचिएगा कि हमको लेफ्ट साइड में अगर प्लस दिया है तो हमारा अभिकारक होगा और राइट साइड में तो ये हमारा प्रतिफल होगा। प्रतिफल जो है हम आगे बात करेंगे। तो ये प्रतिफल और अभिकारक दोनों चीज़ डिपेंड करता है रिएक्शन पे कि रिएक्शन हमारे पास कैसा है, अभिक्रिया हमारे पास कैसा है, रासायनिक अभिक्रिया हमारे पास कैसा है, इस पे पूरी तरह से डिपेंड करता है। अभिकारक समझ गए, जो भाग लेगा हमारे रासायनिक अभिक्रिया में उसे हम अभिकारक कहेंगे। नेक्स्ट हमारा है प्रति, इसी को हम इंग्लिश में प्रोडक्ट कहते हैं। अब जैसे हमने दूध और पनीर दूध और हमने नींबू का रस को एक साथ अटैच करके हमने वहाँ से जो है पनीर बनाया, तो हमारा जो पनीर है वो हमारा प्रतिफल का काम करेगा। समझ गए? जो प्रोडक्ट हमको नया मिलता है फल स्वरूप, उससे हम क्या कहते हैं, प्रतिफल कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले नए पदार्थ को प्रतिफल कहते हैं। जैसे H2 और Cl2 हमने ऊपर बनाया था तो हमको 2HCl मिला था, तो इसमें 2HCl हमारा क्या चीज़ का काम करेगा, प्रोडक्ट मतलब कि प्रतिफल का काम करेगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर होना चाहिए, प्रतिफल और अभिकारक। चलिए यहाँ पे जो हम चार यहाँ पे हमने रिएक्शन लिख रखा है, समीकरण लिख रखा है, इसमें हम कोशिश करते हैं आपको बताने का कि हमारा अभिकारक और प्रतिफल क्या है। जैसे पहला हमारा एच एन ओ थ्री और ये रिएक्ट हो रहा है हमारा सी ए ओ एच टू, इससे ये रिएक्ट हो रहा है और बन रहा है हमको ये प्रोडक्ट हमको बन रहा है। तो यहाँ पे ये प्रोडक्ट तो हमारा नया आ रहा है, मतलब बन रहा है। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड वाला जो है भाग ले रहा है रिएक्शन में, तो ये हमारा यहाँ पे क्या चीज़ का काम करेगा, अभिकारक का काम करेगा। और राइट हैंड साइड वाला जो ये है ये हमको बन रहा है नया प्रोडक्ट, इस दोनों के रिएक्शन से हमको ये प्रोडक्ट बन रहा है, तो ये हमारा जो है प्रतिफल का काम करेगा। नेक्स्ट में हमको ये प्रोडक्ट जो है आपस में रिएक्शन करके हमको नया कौन सा प्रोडक्ट दे रहा है, ये प्रोडक्ट हमको यहाँ पे दे रहा है, तो ये हमारा जो है प्रतिफल का काम करेगा और ये जो है हमारा अभिकारक का काम करेगा। एक चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया, दो चीज़ रह रहा है, आप ये दोनों को आप अपने से सॉल्व कर लीजिएगा और बताइएगा हमें कि इसका आंसर क्या है। इसका आंसर आप हमें बता सकते हैं, लिंक में नीचे सोशल मीडिया का दे रहा हूँ, वहाँ पे आप अपना आंसर शेयर कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे चलिए हमने एक नोट बना रखा है, हमारे दैनिक जीवन में होने वाले कोई भी रासायनिक परिवर्तन रासायनिक अभिक्रिया का फलस्वरूप है। एक छोटा सा नोट है कि हमारे दैनिक जीवन में कोई भी होने वाला रासायनिक परिवर्तन वो एक रासायनिक अभिक्रिया का ही फलस्वरूप है। जैसे हम गर्मी के दिनों में देखते हैं कि हमारा जो टेम्परेचर होता है रूम का वो बढ़ जाता है। अगर हम पानी को बाहर छोड़ देते हैं ज़्यादा गर्मी में तो पानी जो है वेपोरेट होने लगता है। तो ये सब जो प्रतिक्रिया हो रहा है ये रासायनिक अभिक्रिया के कारण ही होता है, रासायनिक परिवर्तन के कारण ही होता है। तो यही एक छोटा सा नोट है। अब हम चलिए समझते हैं कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसमें कौन-कौन से स्टेप को फॉलो किया जाता है, मतलब उसकी क्रियाविधि क्या है, तो ये चीज़ हम समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले रासायनिक अभिक्रिया को होने के लिए अभिकारक होना चाहिए, क्योंकि जब दो या दो से अधिक अभिकारक आपस में मिलेंगे तभी हमको कोई एक नया प्रोडक्ट मिलेगा। अभिकारक आप समझ गए होंगे कि जो रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग लेता है उसे हम अभिकारक कहते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास अभिकारक होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने प्रतिक्रिया क्रियाविधि हमने लिख रखा है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक के अणु पहले टूटकर परमाणु में परिवर्तित होते हैं। मतलब है कि रासायनिक अभिक्रिया में जो भी अभिकारक भाग ले रहा है उसका सबसे पहले तो अणु टूटता है, और अणु टूटता है तो क्या चीज़ में परिवर्तन होता है, परमाणु में बनता है। कोई भी अगर अणु टूटता है तो ये परमाणु में बनता है, ये हमने नाइन्थ क्लास में ही पढ़ा था। तो सबसे पहले अभिकारक का जो अणु है वो सबसे पहले परमाणु में टूट जाएगा और उसके बाद ये परमाणु आपस में जो है क्या करता है, आपस में पुनः संगठित होकर प्रतिफल का निर्माण करता है। जो हमारा प्रोडक्ट बनता है प्रतिफल, वो हमारा बनाता है। तो दो स्टेप में हमारा कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होता है, जिसमें हमारा सबसे पहला अभिकारक के जो अणु है वो परमाणु में टूटता है और ये परमाणु जो है आपस में जो है रिएक्ट करता है और साथ ही एक नया हमको प्रतिफल बना के देता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक इसका बात करेंगे, रासायनिक अभिक्रिया जो है इनके क्या क्या विशेषता है, ये सारा चीज़ हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए इतना ही। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये मदद मिल सके। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।